हेलो गाईज आज आपका फिर्षे स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल टेकनिक की दुकान में और गाईज आज मैं आपको बताऊंगा MYA 10 8.10.11 तो गाईज इसकी अपडेट आगए मैं आपको दिखा देता हूँ सेटिंग में जाका तो गाईज आप यहां पर देख सकते हैं इसकी अपडेट आ गई है मैं इसको अपडेट कर लेता हूँ गाईज इसमें अपने वताँगा इसमें क्या का नए फीचर मिले हैं तो वीदियो को سकिप ना करें पूरा देखें और फाइनली मैं इसको अपडेट कर लेता हूं तो आई गाईज शुरू करते हैं तो गाईज मैंने अपने फॉन को finally अपग्रेड कर लिया है तो गाईज यभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और बैल आइकन को दबा दो ताकि आने वाली वीडियो को सबसे पहले देख सके तो guys आप मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने अपने phone को MIUI 10 8.10.11 के version में upgrade कर लिया है और guys आप मैं आपको बताऊंगो इसमें क्या क्या नई feature मिले है और guys इस update में सबसे बड़ी बात तो यह है जिसका हम बहुत दिनों से इंतिजार कर रहे थे अपनी Xiaomi की device के लिए तो guys इसमें camera में rear camera में portrait mode आ गया है जिसका हमें बहुत दिनों से इंतिजार रहता तो guys मैं आपको camera को खोल के दिखा देता हूँ guys आप यहाँ पर देख सकते है यह एक camera portrait mode आ गया है तो guys यह काफी अच्छा हुआ और इसमें जो नए बग फिक्स किये गए है वो है MI apps icon is not showing in notification पैनल तो guys मैं आपको दिखा दूँ MI apps में किसी app को update करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते है यहाँ पर app को show कर रहा है उसकी notification आ रही है और guys अगला जो बग फिक्स किया गया है अगला जो बग फिक्स किया गया है वह है MI cloud hash drop तो guys MI cloud की इस problem को इस update में fix कर दिया गया है और guys अगले जो बग है वो है wrong date formatted general version तो guys यह हमारे यहाँ की update नहीं है इसको जर्मन में fix किया गया है तो वहाँ पर fix हो गई होगी और guys अगला जो बग fix किया गया है view sim card space source blank names for sim when open directly from setting तो guys यह जो कुछ sim card में issue था इसको इस update में fix कर दिया गया है तो guys मैं आपको बता दूँ इस update में आप यहाँ पर देख सकते हैं face unlock option अभी नहीं आया है तो आएक अपडेट में आ सकता है मैं आपको बतांगो इसमें क्या क्या और नए change किये गए है तो guys हम security में जाते थे तो यहाँ पर hardware test का पहला छोटा सा icon आता था लेकिन guys इसको बढ़ा कर दे गया है तो guys मैंने अपने अभी device को चेक किया है तो अभी इसमें खली यही change हुए है अगर और कोई change आता है तो मैं इसकी वीडियो बना कर आपको बता दूँगा और guys वीडियो को like जरूर कर दे अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like करें comment करें और share करें और हमारे चनल को subscribe करना ना भूलें क्योंकि हम ऐसी technical वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं